तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं अपना लास्ट चैप्टर Ray Optics। इसे हम खत्म करने वाले हैं नेक्स्ट फाइव days में। सो ट्वेंटी days pledge के साथ आपका पूरा सिलेबस खत्म होगा। तो चलिए शुरू करते हैं Ray Optics। सबसे पहले अपने पास जो टॉपिक आता है वो टॉपिक है रिफ्रैक्शन। रिफ्रैक्शन क्या कहता है? हमने ये बहुत सारी जगहों पे देखा, कितनी बार स्केल से देखा, पेंसिल को ग्लास के अंदर डालकर देखा कि भाई टिल्टेड दिखती है, ऐसा कैसे हो रहा है। रोड पर हमको पानी दिख जाता है, कई बार होता नहीं है वहां पर। डायमंड की स्पार्कलिंग की बातें करते हैं, सनसेट और सनराइज के टाइम पे सन जो है वो रेड दिखता है, सारे डेंजर सिग्नल रेड कलर के बने होते हैं। ऐसा सब कुछ हुआ क्यों और ये रेड ही क्यों लिया? तो चलिए समझते हैं ये इसके पीछे का लॉजिक और रिफ्रैक्शन को समझते हैं। जब लाइट की रे, अब देखो लाइट के पास आंखें नहीं है, लाइट क्या है, जब एक मीडियम में ट्रेवल करती है, अचानक से जब उसको लगता है कि मीडियम के पार्टिकल का स्पेसिंग बदल गया है, कुछ कुछ तो हुआ है, तो मीडियम बदल जाता है और जैसे ही वो मीडियम बदला तो वो अपना पाथ बदल देती है और इस फिनोमिना को ही अपन कहने लग जाते हैं रिफ्रैक्शन। सो क्या है refraction? The bending of ray of light when passing from one medium to another is basically known as what? Refraction of light. अब हम लोगों को इतना आइडिया है कि दो तरह के मीडियम होते हैं, एक होता है रेयरर, एक होता है डेंसर। मतलब ये रिलेटिव टर्म है, जैसे रेस्ट और मोशन रिलेटिव टर्म है, उसी तरह से रेयरर और डेंसर भी रिलेटिव टर्म है। हम एयर को मानते हैं रेयरर मीडियम, वैक्यूम से रेयरर कुछ हो नहीं सकता। तो अब हमारे पास रेयरर और डेंसर दो तरह के मीडियम होते हैं। कैसे क्लासिफाई करें? तो ऐसे, अगर स्पीड ऑफ लाइट उस मीडियम में जाने पर बढ़ जाती है तो उसे अपन बोलते हैं रेयरर मीडियम। अगर उस मीडियम में लाइट की स्पीड कम हो जाती है तो उसे बोलते हैं डेंसर मीडियम। जैसे यहां पर है, अगर अपन देखें तो ये हमारे पास है इंसिडेंट रे। इंसिडेंट रे जब दोनों मीडियम की बाउंड्री पर आती है तो उस पॉइंट पर अपन एक नॉर्मल बनाते हैं जो उस मीडियम की सरफेस से नॉर्मल होता है, परपेंडिकुलर होता है, इसे हम नॉर्मल कहते हैं। इंसिडेंट रे और नॉर्मल के बीच के एंगल को अपन बोलेंगे एंगल ऑफ इंसिडेंस। क्योंकि अब ये रे रेयरर मीडियम से डेंसर मीडियम में जा रही है तो होता यह है कि ये नॉर्मल की तरफ बेंड हो जाती है। कैसे हो जाती है? देखो, जब तुम ट्रैफिक में से गुजरते हो तो तुम भी चाहते हो कि शॉर्टेस्ट रास्ते से निकल जाओ। तो यार एक बात बताओ, जब भी किसी मीडियम को क्रॉस करना हो, जब भी किसी रिवर को क्रॉस करना हो, तो जो शॉर्टेस्ट पाथ होता है वो बिल्कुल स्ट्रेट वाला होता है, सीधा वाला पाथ होता है। तो ये रे ऐसे जाने की जगह कोशिश करती है शॉर्टेस्ट पाथ से निकल जाए। जैसे ही वो डेंसर मीडियम में जाएगी तो वो नॉर्मल की तरफ आती है, कोशिश करती है नॉर्मल की तरफ आने की, तो ये रे अपने पाथ से डिविएट हो गई और कहां आ गई? Towards normal. कितने एंगल से डिविएट हो गई? तो ये डेल्टा एंगल से डिविएट हो गई। अभी उस पर बात करेंगे अपन। ये जो रे अपने पाथ से डिविएट हो गई दूसरे मीडियम में, इसे हम कहते हैं रिफ्रैक्टेड रे।
और हमारे पास ये जो एंगल है, ये पूरा एंगल क्या है, आई, इसके जस्ट अपोजिट ऐसी जा रही थी, और ये जो छोटा सा एंगल है ये आर, तो आई माइनस आर हो जाएगा एंगल ऑफ डिविएशन, जा रही थी ऐसी और ये हो गई डिविएट, कितने से, आई माइनस आर से। अगर अपन यहां पर देखें तो इस केस में क्या हुआ, हम डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम में जा रहे हैं। जब हम डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम में जा रहे हैं तो होगा क्या, अगेन ये इंसिडेंट रे, ये हमारे पास एंगल ऑफ इंसिडेंस, अब ये रेयरर में जा रही है, तो जब डेंसर में गई थी तो टुवर्ड्स नॉर्मल बैंड हुई थी, तो जब वो रेयरर मीडियम में जाएगी तो अवे from नॉर्मल बैंड हो जाएगी, और ये हो गया आपके पास एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन। और ये जो एंगल है देखो, ये आर बड़ा है, आई छोटा है, जा रही थी ऐसी और अब बैंड हो गई है, तो ये जो अपने पास बड़ा वाला एंगल आर माइनस आई है ये डेल्टा है, इतने एंगल से अपनी रे जो है अवे from नॉर्मल बैंड हो गई। जब हम बात करते हैं रिफ्रैक्शन की, तो रिफ्रैक्शन में हमारे पास कुछ लॉज भी आते हैं और वो बहुत ही ज्यादा काम के लॉज हैं। तो अब इनको समझने की जरूरत है, क्यों? क्योंकि यहां पर अब रिफ्रैक्शन के पापा इंट्रोड्यूस होने वाले हैं और जो पापा हैं वो सारी कहानी बना देंगे तुम्हारी। अगर इनको समझ लिया, मतलब स्नेल साहब को, तो आपकी पूरी नैया पार लग जाएगी ऑप्टिक्स की। तो सबसे पहला लॉ तो बिल्कुल हमको दिमाग में है, ये हमारे पास मीडियम की बाउंड्री है, ये हमारे पास इंसिडेंट रे है, ये हमारे पास नॉर्मल है, रे जा रही है रेयरर मीडियम से डेंसर मीडियम में, तो टुवर्ड्स नॉर्मल बैंड हो जाएगी। ये आई है, ये आर है, और ये जो वर्टिकल लाइन है ये है नॉर्मल। तो पहला लॉ हमसे कहता है कि incident ray, refracted ray and जो परपेंडिकुलर लाइन है normal, all lie in the same plane. ये सारे के सारे एक ही प्लेन में, जैसे ये board एक प्लेन है तो इसी में लाई करेंगे। अगर मैं सोचूं कि ये नॉर्मल बन जाए तो ये नॉर्मल कभी नहीं बन पाएगा। क्यों? क्योंकि अगर ये नॉर्मल बन गया तो कभी प्लेन में नहीं आ पाएंगे, और अगर नहीं हुए तो देखो इंसिडेंट रे और नॉर्मल इनके बीच का एंगल आएगा 90 डिग्री। अब आप कुछ भी कर लो, आप रे को कैसे भी घुमा लो, ये हमेशा 90 डिग्री बनाएगा। इसीलिए नॉर्मल हमेशा उस प्लेन वाला ही लेना है अपन को, इसीलिए इसको लॉ बना दिया। नहीं तो अपन जैसे बच्चे क्या होते, अपन कहते हैं हर बार आई 90 डिग्री are भी 90 डिग्री, खत्म, जाने दो, कोई टेंशन नहीं है। मगर इसीलिए जो सियाने लोग थे ना, उन्होंने बना दिया लॉ कि नॉर्मल जो है वो उस प्लेन में ही लाई करना चाहिए, इसके अलावा नहीं करना चाहिए। अब आ गए अपने पापा। जब भी मुसीबत में फंसते हैं याद कौन आता है? पापा। थपाड़ा किससे पड़ता है? पापा से। मगर मुसीबत का सॉल्यूशन भी उन्हीं के पास होता है। तो उसी तरह से पूरे के पूरे ऑप्टिक्स का सॉल्यूशन इन महाशय के पास है, जिनका नाम है स्नेल्स लॉ। ठीक है, अब स्नेल साहब ने अपना एक लॉ दिया, उन्होंने कहा यह एंगल ऑफ इंसिडेंस था, यह एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन था, तो एक काम करो, sine of angle of incidence का ratio sine of angle of refraction के साथ एक कांस्टेंट आता है जिसे अपन कहते हैं रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, और ये है refractive index of second medium with respect to first medium.
बहुत सिंपल है, इसको रीड करना है। The ratio of sine of angle of incidence to sine of angle of refraction is constant for a given pair of medium which is known as refractive index of second medium with respect to first. अब यहां पे जो पूरा का पूरा रोल प्ले करने वाला है वो यही फॉर्मूला करने वाला है, और ये जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है ये बहुत ही important पैरामीटर है, इसकी डिटेलिंग करना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो चलिए अब इसकी डिटेलिंग पर आ जाते हैं अपन। अब अगर आपसे कोई कहे कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है क्या, तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मीडियम की वो कैरेक्टरिस्टिक है, वो प्रॉपर्टी है जो हमें ये बताती है कि उस मीडियम में स्पीड ऑफ लाइट क्या होने वाली है। मतलब कि रेयरर होगा तो बढ़ जाएगी, डेंसर होगा तो कम हो जाएगी। ये सब कौन बताने वाला है? रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बताने वाला है। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज्यादा, डेंसर, स्पीड कम, इसका उल्टा, दोनों चीजें वैलिड है। इसके बाद अगर अपन देखें तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अपने पास दो तरह का होता है, एक होता है एब्सोल्यूट, एक होता है रिलेटिव। एब्सोल्यूट और रिलेटिव क्या होते हैं अपने पास, अब अपन वो समझ लेते हैं। अगर आप देखो यहां पर तो एब्सोल्यूट का मतलब होता है आप किसी भी मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालो एयर के रिस्पेक्ट में, मतलब कि ए म्यू जी एब्सोल्यूट है, एयर या वैक्यूम। अगर मैं आपसे कहूं ए म्यू डब्ल्यू क्या है, ये एब्सोल्यूट है, क्योंकि आप वाटर का निकाल रहे हो एयर के रिस्पेक्ट में, ग्लास का निकाल रहे हो एयर के रिस्पेक्ट में। अब आप में से कई लोग कहेंगे पहले एन लिख रहे थे, अब आप म्यू लिख रहे हो, क्योंकि आपके exam में कुछ भी लिख सकते हैं, म्यू भी लिख सकते हैं और एन भी लिख सकते हैं। और अपन तो जानते हैं cbse को, भैया जो बुक प्रेफर कर ली पेपर सेटर ने, उसने एन लिया था तो वो एन ले लेंगे, कोई स्टैंडर्ड नहीं है इसका, इसलिए इन दोनों में से कुछ भी हो सकता है, इसलिए मैं दोनों को यूज कर रहा हूं अपने वीडियो में। अब अपने पास आता है रिलेटिव। रिलेटिव मतलब क्या? जैसे कि तुम्हारे घर पे जब बैठे होते हैं, देख रहे हो पड़ोसी वाला कितना पढ़ता है, तुम क्या पढ़ते हो, पापा ने कितनी बार सुनाया, मम्मी ने कितनी बार सुनाया, मतलब कि हम एल्बर्ट आइंस्टाइन से हमें कंपेयर कर रहे हैं।
गजब बेइज्जती है।
अरे भाई कंपेयर मत करो, क्या पता हम हमारे नाम पे ही कुछ और बना लें, मगर कंपैरिजन होता है। तो भैया यहां पर भी कंपैरिजन हो गया। वो जो कंपैरिजन हुआ वो ये हुआ कि आप रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकाल रहे हो किसी मीडियम का with not with respect to air, with respect to any other medium. अगर मैं आपसे कहूं तो आप refractive index of glass with respect to water, क्या ये रिलेटिव है, क्या ये एब्सोल्यूट है? एब्सोल्यूट नहीं है, ये रिलेटिव है। क्यों? क्योंकि अगर एयर आ गई पहले मीडियम पे, एयर या वैक्यूम, तब ही एब्सोल्यूट है, अदरवाइज फिर रिलेटिव है। ग्लास ज्यादा डेंसर होता है एयर वाटर के रिस्पेक्ट में, इसीलिए इसका आंसर आएगा ग्रेटर देन वन। हो सकता है आपसे पूछ लिया जाए refractive index of glass with respect to diamond. अब डायमंड ज्यादा डेंसर होता है, ग्लास तो रेयरर हो गया, अब तो इस केस में ये लेस देन वन आ जाएगा। अगर मैं दोनों मीडियम सेम ले लूं, मतलब कि ग्लास का निकाल रहा हूं ग्लास के रिस्पेक्ट में, तो ये आ जाएगा वन।
तो रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मतलब कि ऐसा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जिसमें आप एक मीडियम का निकाल रहे हो दूसरे मीडियम के रिस्पेक्ट में, मगर वो एयर या वैक्यूम नहीं है, वो कुछ भी और दूसरा मीडियम है, और उस केस में वो ग्रेटर देन वन भी हो सकता है, लेस देन वन भी हो सकता है, इक्वल टू वन भी हो सकता है, डिपेंड करेगा किसके रिस्पेक्ट में निकाल रहे हो। डेंसर के रिस्पेक्ट में निकालोगे रेयरर का तो लेस देन वन, डेंसर का निकालोगे रेयरर के रिस्पेक्ट में greater than one, same medium का सेम मीडियम के रिस्पेक्ट में वन, कहानी खत्म। ठीक, ये जो जितनी भी बातें मैंने करी हैं यहाँ पर वो सारी इस चार्ट में है, मगर और ज़्यादा डिटेलिंग की तुम्हें अभी ज़रूरत नहीं है। डिटेल्ड वीडियो चाहिए तो हर वीडियो के नीचे डिटेल्ड वीडियो दिए हुए हैं, लिंक आप जाकर देख सकते हो। इसके बाद हमारे पास जो आता है वो नेक्स्ट आता है कि ये किस किस फैक्टर पे डिपेंड करेगा, और ये बहुत काम का है क्योंकि पता है हम अब पूरी की पूरी ऑप्टिक्स में अपन इन्हीं फैक्टरों पे काम चलाने वाले हैं। सबसे पहले तो nature of the medium of incidence and refraction, उस मीडियम पे डिपेंड करेगा, उन मीडियम के नेचर पे डिपेंड करेगा जिसमें से ये होके जा रहा है। भाई आपसे मैं कहूँगा इसके लिए जो पैरामीटर आएगा वो आएगा म्यू, जिसका म्यू ज्यादा उसमें स्पीड कम लाइट की, ज्यादा डिविएट हो जाएगी, और अगर म्यू कम तो भैया कम डिविएट होने वाली है आपकी लाइट। तो नेचर ऑफ द मीडियम पर डिपेंड करेगा, ऑप्टिकल डेंसिटी जिसे अपन बोलते हैं ऑप्टिकल डेंसिटी पर डिपेंड करेगा, और ऑप्टिकल डेंसिटी और मास डेंसिटी दोनों अलग-अलग चीजें हैं। Kerosene floats on the surface of water, मगर केरोसिन की ऑप्टिकल डेंसिटी म्यू ज्यादा है एज कंपेयर टू वाटर, जबकि वो हल्का है। तो मास डेंसिटी कम है मगर ऑप्टिकल डेंसिटी ज्यादा है। तो ऑप्टिकल डेंसिटी एक अलग चीज है, मास डेंसिटी अलग चीज है, ध्यान रखना। अब अपन आ जाते हैं कलर ऑफ लाइट पे। हाय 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 हाय, यहाँ तो देखते से ही दिल खुश हो जाता है क्योंकि अपना हीरो पिक्चर में आने वाला है भाई। अब म्यू इज इक्वल्स टू, एक डरावना फॉर्मूला लिख दूं क्या तुम्हारे लिए, A plus B by lambda square plus C upon lambda की पावर फोर। ये कॉचीज फॉर्मूला है, पूछेगा नहीं, कोई टेंशन मत लो। मगर इससे एक चीज समझ में आ गई कि refractive index is inversely proportional to lambda, wavelength के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। और अगर तुम्हें याद आ जाए अपनी पुरानी वाली क्लास वेव ऑप्टिक्स की या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की, तो विबग्योर अपना कोड था। जैसे जैसे वॉयलेट से रेड की तरफ जाते हैं वेवलेंथ बढ़ने लग जाती है, यानी ये उल्टा है, वेवलेंथ बढ़ रही है तो म्यू कम होता चला जाएगा जैसे जैसे आप आगे जाओगे। और विजिबल लाइट में सबसे ज्यादा वेवलेंथ किसकी होती है, रेड कलर की होती है, तो उसका म्यू सबसे कम, और जिसका म्यू सबसे कम वो सबसे कम डिविएट होगा। इसीलिए सारे डेंजर सिग्नल रेड कलर। हमारा हीरो कौन? हमारा हीरो है रेड। सनसेट पर सन कैसा दिखता है? रेड। क्यों? क्योंकि रेड कलर की वेवलेंथ सबसे ज्यादा, सबसे कम डिविएट होता है। जो कलर सबसे ज्यादा आँखों में आता है वो रेड आता है। सनराइज के टाइम पर भी सेम फिनोमिना होती है। सारे डेंजर सिग्नल रेड क्यों? क्योंकि आपको दूर से देखना है। गुग्गू, ऐसा थोड़ी ना कि पीछे तुमने अपनी लाइट लगा ली गाड़ी के पीछे येलो कलर की या ग्रीन कलर की या पिंक कलर की, आज तो हम ये कलर लगा के घूमेंगे, पता चला बाजू में खड़े होके दिख रही है वो, दूर से दिखी नहीं, पीछे से आई गाड़ी और तुम्हें ठोक के निकल गई।
इसीलिए सारे डेंजर सिग्नल जो हैं वो रेड कलर के बने होते हैं। टेल लाइट्स जो बनी होती हैं वो रेड कलर की बनी होती हैं, क्योंकि डिविएट सबसे कम कौन होता है? रेड। तो आज के बाद हमारा हीरो कौन? रेड। मैं क्रिटिकल एंगल की बातें करूंगा तब भी मैं तुमसे बातें करूंगा रेड कलर की। तो रेड कलर को अब भूलना नहीं है। Highest wavelength red colour, lowest mu red colour, सबसे कम डिविएट होगा रेड। तो ये हमारा हीरो है अब, है ना, हर जगह पे। और जब जब कोई चीज रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पे डिपेंड करेगी तब तब वो इन सब पर भी डिपेंड करेगी। इसीलिए ये फैक्टर्स पे इतनी जान लगा के समझा रहा हूं। क्रिटिकल एंगल म्यू पे डिपेंड करता है, इसका मतलब है इन सब पे डिपेंड करता है। अगर अपन आगे जाके लेंस फॉर्मूले पढ़ेंगे, लेंस मेकर्स फॉर्मूला पढ़ेंगे, वहां पर वो फोकल लेंथ म्यू पर डिपेंड करेगी, इसका मतलब है इन सब पर डिपेंड करेगी। तो ये अकेला म्यू नहीं है, ये म्यू अपनी पूरी फैमिली लेके चल रहा है इन तीन लोगों की। मैं अकेला नहीं हूं, मैं आऊंगा तो अपने साथ नेचर भी लाऊंगा, मैं आऊंगा तो अपने साथ कलर भी लाऊंगा, मैं आऊंगा तो अपने साथ टेम्परेचर भी लाऊंगा। अब तुम्हारे नीचे आग लगा दी जाए तुम बैठ पाओगे क्या?
Emotional damage.
तुम तो ऐसे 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 हिलना शुरू हो जाओगे। वैसे यहां हुआ कि जब मीडियम का टेम्परेचर बढ़ा दिया तो मीडियम का टेम्परेचर बढ़ाने से उसका जो म्यू है वो कम हो जाता है, यानी कि स्पीड ऑफ लाइट बढ़ जाती है उसके अंदर। तो टेम्परेचर का इफेक्ट भी आ गया। तो तीन पैरामीटर थे अपने पास, तीनों पैरामीटर पे बढ़िया मैंने तुम्हें समझाने की कोशिश करी, और अगर तुमने पूरा सुन लिया है तो दिमाग में बैठ भी चुका है। अब जल्दी से दो फॉर्मूलेस की तरफ बढ़ जाते हैं। अगर कोई आपसे कहे कि वन म्यू टू है तो स्पीड ऑफ लाइट के साथ इसका रिलेशन क्या होगा, तो वन म्यू टू, तो देखो भाई वन से टू में जा रहे हो तो रेशियो आएगा speed of light, speed of light in medium one to speed of light in medium two, बस that's it. For example A mu G लिखा है तो पहले कौन है ए, तो speed of light in air upon speed of light in glass. Numerical करने हैं, नीचे न्यूमेरिकल के वीडियो की लिंक दी हुई है, बेहतरीन जाके न्यूमेरिकल करो, ठीक है। अब ये हो गया अपने पास म्यू और स्पीड में रिलेशन, बहुत आसान है, कोई मुश्किल नहीं है ये। जैसे अगर मैं तुमसे कहता कि मुझे ग्लास में निकाल के दो स्पीड, तो ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है three by two, speed air में होती है थ्री इंटू टेन की पावर एट, स्पीड इन ग्लास निकालो तो ये लो थ्री से थ्री कैंसिल, टू उधर चला गया, तो स्पीड इन ग्लास कितनी आ जाएगी टू इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड। ऐसे ही वाटर में निकाल सकता हूं, ऐसे ही किसी भी मीडियम में निकाल सकता हूं, एयर का तो मुझे पता ही है। So A mu G is speed in air upon speed of light in glass, simple. इसी तरह से हमारे पास वेवलेंथ का भी बनता है फॉर्मूला। वेवलेंथ का फॉर्मूला क्या बनता है, जहां हम स्पीड पर कमेंट कर रहे थे उसी तरह से हम वेवलेंथ पे करेंगे। वन म्यू टू, वन से टू जा रहे हो तो wavelength of light in medium one to wavelength of light in medium two. A mu G मतलब wavelength of light in air, क्योंकि एयर पहले था, G wavelength of light in glass. अब देखो वन एंगस्ट्रॉम, यहां पर यूनिट का थोड़ा सा खेल हो सकता है। एंगस्ट्रॉम होता है टेन की पावर माइनस टेन मीटर, और मुझे यह पता है कि तुम्हें नहीं पता है, इसीलिए बता रहा हूं। नैनोमीटर मतलब टेन की पावर माइनस नाइन, माइक्रोमीटर मतलब टेन की पावर माइनस सिक्स, तो इसीलिए ध्यान रखना। और वेवलेंथ निकालने के लिए भी बहुत सिंपल है, वो एयर में वेवलेंथ दे देगा, मीडियम में मांगेगा, म्यू दे देगा, रख देना, आंसर निकल के आ जाएगा। तो ये तो हो गई अपने पास रिलेशन वाली बातें। अब हमारे पास जो दूसरा पॉइंट है, जो इस वीडियो के एंडिंग की तरफ अपन भाग रहे हैं अब, तो अपने पास आता है प्रिंसिपल ऑफ रिवर्सिबिलिटी। ये तो पता है तुमने रोज करा है, कैसे किया है बताऊं? तुम अपने क्लास में से ऐसे झांका, तुमने देखा कोई नहीं है, तुम निकले सीधे और सामने दिख गई प्रिंसिपल। अब प्रिंसिपल दिखी तो तुम जैसे गए थे वैसे ही के वैसे पीछे हो गए अपनी क्लास के अंदर। यही तो है प्रिंसिपल ऑफ रिवर्सिबिलिटी, और क्या है, इसके अलावा कुछ नहीं है। देखो कैसे, ये यहां पर अपने पास, यहां पर आपके पास ये एक मीडियम है, ठीक है, यहां से लाइट रे आई और ये इस मीडियम में गई, ये रेयरर मीडियम है, ये डेंसर मीडियम है। अब जब इस मीडियम में जाएगी और अगर मैं कुछ ऐसी जुगाड़ लगा दूं कि यहां से जैसे मिरर लगा दिया 90 डिग्री पर, अब ये ज-, ज-, जैसी ये रे आई इस पर इंसिडेंट हुई और ये इंसिडेंट होके वापस इसी मीडियम में बैक हो गई, ठीक है, ये अपने पास प्रिंसिपल ऑफ रिवर्सिबिलिटी लगाने की कोशिश कर रहा हूं। तो ये रे आई, यहां गई, मिरर लगा दिया, 90 डिग्री पर आई, सरफेस से आई की वैल्यू जीरो, वापस आर की वैल्यू जीरो होके मिरर से बाहर, बाहर निकल गई। अब देखो, जब आप पहले मीडियम से दूसरे मीडियम में जा रहे थे, मैंने कहा था ना एक ही बूटी है, एक ही पापा है ऑप्टिक्स के, ऑप्टिक्स या मल्टीपल के साथ नहीं खेलता, ऑप्टिक्स के साथ अपने पास एक ही पापा है, स्नेल्स लॉ। तो स्नेल्स लॉ लगा दो। आप वन से टू जा रहे हो, आप वन से टू जा रहे हो तो क्या आ जाएगा, sine I by sine R, क्योंकि एंगल ऑफ इंसिडेंस आई है और एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन आर है। अगर आप जब वापस रिट्रेस किया आपने, वो प्रिंसिपल दिख गई, आप वापस हो लिए। जब वापस आप होगे तो अब आप यहां से जा रहे हो तो आपका एंगल ऑफ इंसिडेंस अब आर है। रिफ्रैक्शन मतलब होता है जो रिफ्रैक्टेड रे के साथ बने। अब जरूरी नहीं है आर यहां बन चुका था, यहां से अब रे जा रही है ना, तो ये एक वैल्यू है। तो अब इंसिडेंस कौन हो गया, आर, और रिफ्रैक्टेड कौन हो गया, आई। तो आपके पास टू म्यू वन क्या हो जाएगा, sine R by sine I, क्योंकि अब एंगल ऑफ इंसिडेंस है आर, एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन है I. So two mu one is sine R upon sine I. अब देखो दोनों को इक्वेशंस को कुछ मत करो, मल्टीप्लाई कर डालो। जैसे ही मल्टीप्लाई करोगे one mu two into two mu one is equal to sine I upon sine R into sine R upon sine I. मैं ना शाना बन गया, कैसे बना, मैंने ना देखा इधर sine I by sine R आ रहा था, यहां पे sine R by sine I आ रहा था। मैंने कहा मल्टीप्लाई कर दूं तो कैंसिल हो जाएंगे, काहे का साइन काहे का आई काहे का आर बचेगा ही नहीं, बाबा जी का ठुल्लू यहां वन। जैसे ही यहां पे वन आया तो one mu two into two mu one is equal to one. तो वन म्यू टू को आप क्या लिख सकते हो, one upon two mu one, ये अपॉन में चला गया। और ये एक बहुत कम कंप्लीट रिजल्ट आ गया, बहुत ही शानदार रिजल्ट आया। वन म्यू टू, अगर मुझे ए म्यू जी पता है तो मैं जी म्यू ए निकाल सकता हूं, मुझे अगर उनको रिवर्स करना है तो वन अपॉन करना पड़ेगा। अगर मैं आपसे कहूं A mu G three by two है तो जी म्यू ए क्या होगा, उसका उल्टा टू बाई थ्री। तो one mu two is equals to one upon two mu one, that's it, कहानी खत्म। प्रिंसिपल ऑफ रिवर्सिबिलिटी की। बूटी ने आपसे क्या कहा, सबसे पहले लगा दो स्नेल्स लॉ आते टाइम, फिर लगा दो स्नेल्स लॉ जाते टाइम, दोनों का आपस में कर दो मल्टीप्लाई, डेरिवेशन ओवर, कहानी खत्म, पैसा हजम। अभी कहानी खत्म नहीं हुई है वीडियो की, है ना, अपन को पढ़ना पड़ेगा थोड़ा सा और, क्योंकि अपने पास टाइम जितना है उतना ही है। रिफ्रैक्शन थ्रू सेवरल मीडिया, अब आपको बहुत सारे मीडियम में से रिफ्रैक्शन करना है, और सबसे बड़ी बात यह है कि ये सब पैरेलल हैं। ये एक बाउंड्री है मीडियम की, ये हमारे पास दूसरे मीडियम की बाउंड्री है, और ये फाइनली लास्ट बाउंड्री है। और हम ये मान रहे हैं कि हमारा पहला मीडियम और लास्ट मीडियम सेम है, first medium, second medium, third medium and last medium. Last medium और पहला मीडियम सेम है और सब पैरेलल है। तो ये आपके पास हो गया आई, ये हो गया आपके पास एंगल आर वन, ये आर वन है तो ये भी आर वन, ये आपके पास हो गया आर थ्री, ये भी हो गया R three, alternate interior angle. और क्योंकि ये आई है और ये रे पैरेलल वाली थी जो जा रही थी, और ये दोनों जो ये फाइनली इमरजेंट रे है और ये जो इंसिडेंट रे थी ये पैरेलल है, तो ये जो एंगल ऑफ इमरजेंस है ये आई ई, ये आई के बराबर आएगा क्योंकि दोनों रेस पैरेलल निकलेंगी। अगर ऐसा है तो इस केस में देखो क्या आएगा अपने पास, वन म्यू टू, सबसे पहले फर्स्ट मीडियम से सेकंड मीडियम में जा रहे हो तो one mu two, one mu two क्या हो जाएगा, sine I upon sine R one. Snell's law कुछ लगाना ही नहीं है, सोचना ही नहीं है। Second, when a ray goes from medium two to medium three, अगर टू से थ्री जा रही है तो आपके पास एंगल ऑफ इंसिडेंस है आर वन और एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन है आर थ्री, तो two mu three is equal to sine R one upon sine R three. इसके बाद आप थ्री से वन जा रहे हो, जब आप थ्री से वन जा रहे हो तो आप लिखोगे three mu one is equal to sine R three, angle of incidence, angle of emergence क्या ई, ई की जगह पे आई भी लिख सकते हैं। अब जैसे ही आपके पास ये तीनों आ गए, अगर गौर से देखो तो इसमें साइन आई डिनोमिनेटर में है, इसमें न्यूमरेटर में है, इसमें साइन are to denominator में है, इसमें न्यूमरेटर में है, और I sine I sine I भी कैंसिल हो जाएंगे। मतलब वही करो जो प्रिंसिपल ऑफ रिवर्सिबिलिटी में किया था, तीनों इक्वेशनों को multiply, one mu two into two mu three into three mu one is equal to sine I upon sine R one, sine R one upon sine R two, sine R two upon sine E, सब कैंसिल हो जाएंगे। ये साइन आई, ये ई आई के बराबर है, साइन आर वन भी कैंसिल हो जाएगा, साइन are to भी कैंसिल हो जाएगा। आपके पास क्या आ गया, one mu two into two mu three into three mu one is equal to क्या हो जाएगा, वन।
कहानी खत्म। मगर इस पिक्चर को अपन आगे लेके चलेंगे थोड़ा सा और समझना है अब अपन को, ये समझो जरा। अगर मैं आपसे कहूं कि ये आपके पास एयर है, ये वाटर है, ये ग्लास है और ये एयर है, तो आप जाओगे एयर से water, A mu W into W से G, so W mu G into G से A, so G mu A is equals to क्या हो गया आपके पास वन। अब अगर आप देखो तो ये जी म्यू ए ये तो एब्सोल्यूट नहीं है, रिलेटिव है, और ये ए म्यू डब्ल्यू एब्सोल्यूट है। क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं, A mu W into W mu G one upon G A mu G, principle of reversibility लगा दिया, जी और ए को आपस में इंटरचेंज किया तो वन अपॉन कर दिया, इज इक्वल टू वन। अब ये देखो ये रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, तो W mu G is equal to A mu G upon A mu W, ये हो गया आपके पास। तो डब्ल्यू म्यू जी की वैल्यू क्या आ गई, A mu G upon A mu W, यानी कि ये रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स था, ये दोनों एब्सोल्यूट हैं, तो रिलेशन आ गया रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के साथ, मतलब W mu G is equal to mu G upon mu W. जिसका निकालना है वो ऊपर, जिसके रिस्पेक्ट में निकालना है वो नीचे। इसी चीज को एक और करके देखते हैं एग्जाम्पल। अगर मैं आपसे कहूं ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है थ्री बाई टू, अगर मैं आपसे कहूं वाटर का है फोर बाई थ्री, तो आप मुझे बताइए वाटर का ग्लास के रिस्पेक्ट में, कोई ये मत सोचना कि आगे कुछ नहीं लिखा, आगे कुछ नहीं लिखा इसका मतलब है एयर है, वैक्यूम है। तो अगर आपसे कहूं डब्ल्यू म्यू जी किसका निकालना है, ग्लास का, तो ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अपॉन वाटर, बस कहानी खत्म। Three by two upon four by three, answer आ गया नाइन बाई एट। अब आप कहोगे बाबा जी ये क्यों बताया, तो भैया ये बाबा जी ने इसलिए बताया क्योंकि डब्ल्यू म्यू जी बहुत बार यूज करूंगा और मैं तब बोलूंगा नाइन बाई एट, तो समझ में ही नहीं आएगा हो क्या रहा है ये दुनिया में। पहले तो कुछ और बताया था, अब नाइन बाई एट आ गया। अरे पहले ही बता दिया तुम्हें कि नाइन बाई एट आएगा। ये रिलेशन किसके बीच में है, ये रिलेशन है रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स और एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का, और सेवरल मीडिया का आपका कंप्लीट हो गया। इस वीडियो में अपन ने रिफ्रैक्शन से स्टार्ट करके सेवरल मीडियम तक खत्म किया। नेक्स्ट वीडियो में स्टार्ट करेंगे अपरेंट रियल से और टीआईआर तक लेके जाएंगे। तो इस वीडियो में बाबा जी की तरफ से इतना ही। लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, और मार्क्स तो आएंगे ही आएंगे, मार्क्स के पापा को भी आना पड़ेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाबा जी की तरफ से जय हो।